सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
परफेक्ट क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की worksheet नंबर 39 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। class 6 की worksheet है, सब्जेक्ट है इंग्लिश, 24 FEBRUARY 2021 की worksheet है। टॉपिक है simple present tense. Add S और E S to the verbs. Verbs में एस या ई एस ऐड करने हैं और किसी वर्ब्स में बच्चों एस ऐड होता है ओनली, किसी वर्ब्स में हम क्या करते हैं ई एस ऐड करते हैं। तो हम देखेंगे वन बाय वन। सीज में हमें ओनली एस ऐड करना है, तो ये हो जाएगा सीज। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या एस लगाना होता है, ठीक है, उसी को कर रहे हैं हम। प्ले में हम एस ऐड कर देंगे ओनली, प्लेज हो जाएगा। टीच में ऐड होगा ई एस, टीचेस हो जाएगा। नेक्स्ट है बाइट में एस ऐड कर देंगे, बाइट्स हो जाएगा। हेल्प में एस ऐड करेंगे ओनली, हेल्प्स हो जाएगा। नेक्स्ट है वर्क में एस ऐड होगा ओनली, तो वर्क्स हो जाएगा। कैचेस में क्या ऐड करेंगे, ई एस। मैच में भी ई एस, स्विम में ओनली एस ऐड होगा। वॉच में भी क्या ये ऐड करेंगे हम, ई एस ऐड करेंगे। बाय में कैसे करेंगे, एस ओनली। कट में ओनली एस, गो में ई एस, कम्स में ओनली एस और ब्रिंग में ओनली एस, ठीक है। तो ये आप ऐसे ऐड कर लेंगे एस या ई एस। यहाँ बोला ना ऐड करने के लिए एस या ई एस, तो हमने एस या ई एस ऐड कर दिया इसमें। अब क्वेश्चन नंबर 2 है, choose the correct option. Reena, देखो अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट होता है ऐड, अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो ही एस या ई एस ऐड करेंगे, अदरवाइज हम नहीं करेंगे। तो रीना, रीना के साथ क्या आएगा, टीडीज ही आएगा, क्योंकि रीना सिंगुलर है, ठीक है। तो हमने यहाँ अंडरलाइन भी कर दी और टिक भी कर दिया। वी के साथ क्या आएगा बच्चों, लिसन आएगा, ठीक है। इसमें एस नहीं करेंगे ऐड क्योंकि यहाँ प्लूरल है वी। मीना क्या है, मीना सिंगुलर है इसलिए वॉचेज आएगा, ये लिख लेंगे आप यहाँ पर ब्लैंक में वॉचेज। ओके, नेक्स्ट दे के साथ क्या आएगा, do, they do their homework every day, ये नहीं आएगा डज। नेक्स्ट है बच्चों द गर्ल्स ऑफन, लड़कियां हैं ना तो प्ले आएगा, गर्ल होता तो प्लेज आता, तो ये फिल कर लेंगे आप। फर्स्ट में टिडीज, सेकंड में लिसन, थर्ड में वॉचेस, फोर्थ में डू, फिफ्थ में प्ले। क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं, rewrite the sentences with the new subjects from the bracket. आपको ब्रैकेट में से सब्जेक्ट लेकर नया सेंटेंस बनाना है। The first has been done for you. जैसे यहाँ सुधा की जगह इन्होंने लिख दिया आई, तो आई के साथ एस नहीं आएगा क्योंकि सुधा तो सिंगुलर है, आई प्लूरल है तो लाइक आ गया, यहाँ पर एस हट गया। तो ऐसे ही हमें यहाँ रीटा लिखना है। रीटा के साथ गो की जगह हो जाएगा गोस, बाकी सब सेम रहेगा। Rita goes to the zoo every Saturday. Rita प्रत्येक सैटरडे जू जाती है, चिड़ियाघर जाती है। ठीक है, अब यहाँ पर हम दे लिख लेंगे my brother की जगह, और ये स्पीक्स में ऐसा लग रहा है, यहाँ पर एस हट जाएगा, स्पीक हो जाएगा ओनली। इंग्लिश वेल ऐसे कैसे लिख देंगे, दे स्पीक इंग्लिश वेल, वह अच्छी इंग्लिश बोलते हैं। ठीक है, या अच्छे से बोलते हैं। We water the plants in two days, यहाँ पर ही हो जाएगा तो वाटर में एस लग जाएगा बच्चों, ही वाटर्स, बाकी सेम रहेगा। The flowers in two days, वह दो दिन में फूलों को पानी देता है। तो ये आपकी worksheet सॉल्व हो गई। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.